वेल यार, आज मैं आपको बताऊंगा कि Amazon Pay Later को हमें active करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसका प्रोस क्या है, कॉन्स क्या है, क्या इसको active करना सही रहेगा या सही नहीं रहेगा। एंड में मैं अपना ओपिनियन भी दूंगा कि हम जो है इसको ओपन करें या ना करें, मेरे को अच्छा लगता है या नहीं लगता, आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो सारा कुछ मैं इस वाले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो टिल the end बने रहना। लेकिन गाइज Telegram चैनल को नहीं फॉलो किया अभी तक तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, जल्दी जाओ ज्वाइन करो। और इसके रिगार्डिंग किसी भी रिगार्डिंग कोई भी क्वेरीज हो आप मेरे को सीधा Instagram पे पूछ सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जल्दी जाओ फॉलो करो और मेरे को डीएम करो, कोई डाउट है तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं without wasting time, jump into the video. तो गाइस मैंने यहाँ पे amazon ओपन कर लिया, सीधा पे वाले सेक्शन में जाऊंगा। जाने के बाद यहाँ पे देखोगे मेरे पास मेरे Amazon Pay Later में कितना रुपीस है, तीस हजार जो है मेरा लिमिट है, ऑल लिमिट मेरा यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है। तो सिंपल सा इसके ऊपर जो है पहले इसका प्रोस के बारे में बात करते हैं कि Amazon Pay Later में क्या अच्छा है। प्रोस के बाद कॉन्स बताऊंगा, तो ये दोनों को कंपैरिजन करके आप जो है मतलब सोच लेना कि आपको चाहिए कि नहीं चाहिए, आपको करना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा। लेकिन मैं अपना ओपिनियन भी बताऊंगा और मैं आपको सजेशन भी दूंगा एंड में, ठीक है। कम से कम छः सात ऑर्डर्स मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लगाया हुआ है और इसको जो है आप इसका लिमिट भी बढ़ा सकते हो, ठीक है। कैसे बढ़ाना है उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है, इसको कैसे active करना है उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। और साथ ही साथ इसको इस्तेमाल करके कैसे आप खरीद सकते हो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाए हुए हैं। देखो सबसे पहला जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है, देखो आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है और कोई भी बैंक आपको क्रेडिट कार्ड दे ही नहीं रहा है, ठीक है। इस केस में आपको Amazon Pay Later मिल जाता है तो आपको ले लेनी चाहिए, क्योंकि ये आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा आपके सिबिल स्कोर को बढ़ाने में। और सिबिल स्कोर बढ़ा तो इन फ्यूचर जो है आपको मतलब संभव है कि आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाए, बैंक वाले आपको क्रेडिट कार्ड दे देंगे, ठीक है। अब सेकंड जो इसका प्रोस आता है उसमें जो है आपको मिल जाता है बिल्कुल इंटरेस्ट फ्री 50 डेज का लिमिट, ठीक है। 50 दिन तक, जैसे क्रेडिट कार्ड में आप यूज कर सकते हैं 50 इक्यावन दिन आप फ्री में यूज कर सकते हो ना, सेम का सेम वैसा ही आप इसमें भी यूज कर सकते हो 50 डेज के लिए बिल्कुल फ्री में लिमिट, जितना भी लिमिट आपको मिल रहा है 50 दिन के लिए आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हो। मतलब समझ लो कि नवंबर आ रहा है तो नवंबर के जो है 15 तारीख के बाद 16 तारीख को आप कोई भी ऑर्डर लगाते हो तो 15 से लेकर जो 30 तारीख तक 15 दिन हो जाते हैं, उसके बाद पूरा का पूरा एक महीना मिल जाएगा। मतलब 15 और उधर गया आपका 30, तो हो गया 45 दिन। और उसके बाद दिसंबर का 5 को आपका बिल जो है जनरेट होगा, मतलब ऑटो रिपेमेंट जो है हो जाएगा। तो इसके लिए वहां पे 5 दिन, तो 50 दिन आपको मिल चुके हैं, ठीक है। और अगर आप फास्ट हाफ में खरीद लोगे, मतलब नवंबर के 1 से 15 तारीख के अंदर अगर आप खरीद लेते हो तो उस केस में आपको थोड़ा कम दिन मिलेंगे, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान में रखना, 50 दिन का फ्री क्रेडिट आपको मिल जाता है, कोई भी आपको नहीं देगा। अगर आप किसी से मांग भी लो ना तो वो आपको नहीं देगा।
अगर फ्रेंड से भी मांगते हो तो वो बोलता है मेरे पास नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, लेकिन amazon बिल्कुल फ्री में आपको दे रहा है, ठीक है। अगला जो प्रो के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको नो कॉस्ट ईएमआई भी मिल जाता है, कॉस्ट ईएमआई भी मिल जाता है और नो कॉस्ट ईएमआई भी मिल जाता है। अगर आपके पास पैसे नहीं है, आपका सैलरी कम है, हो सकता है यहाँ पे थोड़ा बहुत ज़्यादा आपको देना पड़े इंटरेस्ट रेट, बट फिर भी आपको आपका सैलरी के हिसाब से आपको मिल जाता है ऑप्शन, तो आप जो है खरीद सकते हो। तो इसके लिए ये जो है मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, ठीक है। अब चलिए बताते हैं इसके कुछ कॉन्स के बारे में। सबसे बड़ा दिक्कत इसमें जो है हमें शो होगा वो ये होगा कि क्रेडिट कार्ड में आपको जितना भी मतलब परसेंटेज का इंटरेस्ट देना पड़ता है अगर आप ओवरड्यू होते हो, यहाँ पे थोड़ा ऐसा नहीं है। यहाँ पे क्या एक लिमिट के ऊपर आपको एक लिमिटेड पैसे आपको चार्जेस करा जाता है, ठीक है। टर्म्स एंड कंडीशंस में मैं यहाँ पे पेमेंट रीपेमेंट पे क्लिक करके आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक एक अमाउंट पे, जैसे कि दो सौ रुपये का अगर आप ओवरड्यू होते हो तो जीरो आपको देना पड़ेगा, 200 से 1000 में आपको 100 प्लस जीएसटी 18% जीएसटी देना पड़ेगा, 1000 से 5000 के बीच में 200 प्लस 18% जीएसटी, मतलब 5000 से 20000 का इतना और 20000 से ज़्यादा आपको 500 प्लस 18% का जीएसटी देना पड़ेगा। तो ये जो है एक फिक्स्ड अमाउंट है, ठीक है। फिक्स्ड अमाउंट पे फिक्स्ड आपको चार्जेस करा जा रहा है, कोई परसेंटेज वगैरह का यहाँ पे मोल नहीं है, मतलब खेल नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बेकार चीज लगा। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो कि हम अक्सर कर लेते हैं कि मेरे पास जो है अभी सारे के सारे प्रोडक्ट्स है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स पड़े हुए हैं, मेरे को कोई भी प्रोडक्ट्स की रिक्वायरमेंट है नहीं, लेकिन मैंने देखा कि Amazon pay later से कैशबैक का बहुत ही अच्छा एक कैशबैक का ऑफर हमको मिल रहा है कि अगर मैं अभी एक ऑर्डर लगा देता हूँ ये चीज़ तो मेरे को सौ रुपये दो सौ रुपये का कैशबैक मिल जाएगा। तो उस केस में हम क्या करते हैं, ऑर्डर लगा ही देते हैं और जो है प्रोडक्ट हमारे घर आ जाता है और हमें जो है मतलब थोड़ा सा यहाँ पे बजट में दिक्कत हो जाती है, इधर उधर हो जाती है, जो हमको नहीं चाहिए था वो हमको खरीदना पड़ा, तो उस केस में हमारा बजट जो है बढ़ गया। तो ये भी बहुत बड़ा इशू है। तो इसके लिए अगर आप इसको active कर रहे हो तो अपने बजट पे जरूर से ध्यान देना, कैशबैक के चक्कर में आप जो है कुछ भी मत ऐसे खरीद लेना, ठीक है। तो कुछ इतना सा ही चीज है जो कि इसके प्रोस और कॉन्स के बारे में मेरे को जो है यहाँ पे अगर मैं देखूँ ना तो मेरे को तो सही लगता है ये कि इसको active करना चाहिए। तो एट द एंड मैं यही कहूंगा, एक क्रेडिट कार्ड ऑलरेडी है तो आप Amazon Pay Later को active मत करना, ठीक है। और अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है, कोई भी बैंक आपको क्रेडिट कार्ड देना नहीं चाहता है क्योंकि आपका सिबिल स्कोर घटिया है, तो इस केस में अगर आपको Amazon Pay Later मिल जाता है तो आपको active कर लेना चाहिए। और वहां से अगर जब भी आप इसको यूज करना शुरू करोगे, टाइम पे पे करोगे, तो इस केस में आपके तीन से चार महीने के बाद आपका सिबिल स्कोर जो है जनरेट होना शुरू हो जाएगा, बढ़ना शुरू हो जाएगा और उस केस में कुछ दिन बाद आप क्रेडिट कार्ड भी ले सकते हो और जब चाहो आप इसको कैंसिल भी कर सकते हो Amazon Pay Later को, ठीक है। अगर आप मेरे से पूछ रहे हो कि आप क्या करते हैं, आप लेते या नहीं लेते, तो मैं तो ले ही लेता, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी तीन तीन क्रेडिट कार्ड है और फिर भी मैंने जो है Amazon Pay Later को active करके रखा हुआ है, क्योंकि मेरे को ये चाहिए होता है, ठीक है, कभी-कभी चाहिए होता है। तो यही था। कोई भी Queries हो ना इसके रिगार्डिंग, कोई भी Queries हो, सीधा Instagram पे डीएम करो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखो फ्री में Amazon गिफ्ट वाउचर अर्निंग कर सकते हो, उसके ऊपर मैंने ढेर सारे वीडियोस बनाए हुए हैं और कुछ ऐसे एप्लीकेशंस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं जहां पे आप साइन अप करो, फ्री में Amazon गिफ्ट वाउचर अर्निंग करो, जहां पे सेल्फ टास्क भी हो जाता है, refer एंड अर्न भी हो जाता है, एक एक refer के आपको 500 का गिफ्ट मिल जाएगा Amazon गिफ्ट वाउचर, ठीक है। तो इस वाले वीडियो में इतना ही, उम्मीद है अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल प्रेस कर लेना। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।